असलाम अलेकुम विवर्स मेरी वीडियोज पसंद आती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियोज को लाइक करना ना भूले थैंक यू रास्ते पर कंकर ही कंकर हो तो भी के एक अच्छा जूता पहन कर उस पर चला जा सकता है लेकिन अच्छे जूते के अंदर एक भी कंकर हो तो अच्छी सड़क पर भी चलना मुश्किल है यानि बाहर के चैलिंज से नहीं हम अपने अंदर के कमजोरियों से हारते हैं इंसान अपनी मर्जी से पैदा नहीं होता और नहीं उसे मौत अपनी मर्जी से आती है तो पिर जिन्दगी और मौत के दर्मियान वखवा अपनी मर्जी से क्यों गुजारना चाहता है बहुत परवास कर बैठे खदा नारास कर बैठे अपने आँख को अच्छा बना लीजे दुनिया से एक बुरा इन्सान कम हो जाएगा वक्त और समझ एक साथ खुश किस्मत लोगों को मिलते हैं क्योंके एक्सर वक्त पर समझ नहीं होती और समझ आने तक वक्त नहीं रहता कभी कभी मरने के लिए जहर की जुरूरत नहीं परती हसास इंसानों को तो रवये ही मार देते हैं और ये मौत बरी अजियतनाक मौत होती है डॉलर्ट मिट्टी की तरह है और मिट्टी को पैर के नीचे रखना चाहिए अगर उसे सरसर चड़होगे तो कबर बन जाएगी और कबर जंडा लोगों के लिए नहीं होती दुक्त की सख्टियां चेहरे से तो रुफसत कुचाती है लेकिन इनसान के अंगर दाखिल होकर उसके गोशे गोशे को वेरान कर देती है इनसान परिशानियों की गित्ती करने का माहिर है लेकिन नेमतों का हिसाब रखना मून जाता है खुबसूरत अमल इनसान की शक्सियत बदल देता है और खुबसूरत इखलाक इनसान की जिन्दगी अहम ये नहीं कि दोसों ने क्या सोचा, क्या कहा और क्या किया बलकि दुन्या और आखरत में अहमेद सिर्फ और सिर्फ इस बात की है कि आपने क्या सोचा आपने क्या कहा और आपने क्या किया ये बात हमेशा याद रखो कि दुन्या की महबत से रब नहीं मिलता लेकि रब की महबत से दुन्या और आखर दोनों मिल जाती है इन्सान का जवाल तब शुरू होता है जब वो अपने मुखलिस लोगों के साथ मनाफ़क शुरू करता है किसी बेहतर की खोज में किसी बेहतरीन को मत खो देना इज़ार से नहीं इन्तिजार से पता चलता है मुखबत कितनी गहरी है हाल ऐसा के जिन्दगी भी हराम दीन ऐसा के पुदकुशी भी हराम जदिक तहके के मताबिक दुन्या गोल नहीं मतलबी है धोके ऐसे ही नहीं मिलते भला करना पड़ता है लोगों का रास्ते कहीं नहीं जाते लोग भटक जाते हैं रिष्टे और तालुप इमाना एक फन है जिसके लिए दौलत की नहीं महद अहसास की जुरूरत होती है लोगों के बदले हुए मजाजी तो हमें इनसान बनाते हैं वरना तो हम समझ ही न पाएं कि जिन्दगी कितनी मुश्किल है लोगों को समझने की कुशिश नहीं करने चाहिए लोग समझ में आने लगे तो दिल और नजर से जाने लगते हैं हस्रतों के दफन का सामान होना चाहिए दिल के कुने में अबरिस्तान होना चाहिए बेहसी कहले या नाकदरी मगर इंसान में हमेशा अपने खैर हुआ को उसके चले जाने के बाद ही पहचाना है